हेलो बच्चों नमस्कार। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2024 का यहाँ पर पेपर खुला हुआ है, 2024 का माॅडल पेपर है, ठीक है। इसको आप सॉल्व करके आप समझ जाएंगे कि संस्कृत का पेपर आपका यानी कि 2024 में आपका संस्कृत का पेपर कैसा आने वाला है। यहाँ पर जैसा आप पेपर देख रहे हो ठीक इसी प्रकार का संस्कृत का आपका पेपर आएगा और पूरा पूरा क्वेश्चन इसमें से फंसेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कक्षा 10 का संस्कृत का पेपर है, पूर्णांक 70 नंबर है, 30 नंबर प्रोजेक्ट कार्य पर मिलेगा जैसे सभी को मिलता है। समय 3 घंटे 15 मिनट का दिया हुआ है। यहाँ पर कुछ निर्देश दिए हुए हैं आपके पेपर में, उसको देख लेते हैं। पहला है, प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। प्रश्न पत्र दो खंडों में विभाजित है, खंड अ तथा ब। खंड अ बहुविकल्पीय प्रश्न है जिसमें से सही विकल्प का चयन कर उत्तर पुस्तिका में लिखा जाए तथा खंड ब में वर्णात्मक प्रश्न है। अब जो खंड अ है यहाँ पर जान लीजिए कि इसको ओ एम आर सीट पर भरना है, यानी कि आपको एक ओ एम आर सीट मिलेगी जिसमें आपको इसको भरना है। मैं आपको ओ एम आर सीट भरना बता दूंगी कैसे आप लोगों को भरना है। तो प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित किए गए हैं। ओ एम आर सीट बहुत ही सावधानी के साथ भरना होता है, तो उसके पूरे प्रोसीजर को आप लोग जान लीजिएगा। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको ओ एम आर सीट भरना सिखा दूंगी बहुत ही अच्छे तरीके से, और सारे सब्जेक्ट की तैयारी इस चैनल पर कराई जा रही है। उसके बाद यहाँ से देखिए खंड अ स्टार्ट हुआ है। प्रश्न संख्या 1 2 गद्यांश आधारित प्रश्न है। गद्यांश को ध्यान से पढ़ें और उत्तर का चयन करें। यहाँ पर जो पहला और दूसरा प्रश्न है वो जो है इस गद्यांश से आंसर आपको देना है। इस गद्यांश को पढ़ेंगे, जैसे शंकर केरल प्रदेशे मालाबार प्रांते पूर्णाख्याया नद्या तटे स्थिते सलक ग्रामे अष्ट अष्टाशीत्यधिके सप्तशत तत्व। यहाँ से आपको यहाँ तक इसको पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर हम लोग देखेंगे। उक्त गद्यांश का शीर्षक है, तो यहाँ पर उक्त गद्यांश का शीर्षक कौन सा है? तो यहाँ पर आपको देखिए विश्व कवि रविंद्र है, आदि शंकराचार्य है, मदन मोहन मालवीय है, दीनबंधु ज्योतिबा फुले। तो आपको यहाँ पर जो आपने पढ़ा हुआ है, आपको जो लगे इसको देखकर आपको जो लगेगा, यहाँ पर देखिए आदि शंकराचार्य का ये जो है पैराग्राफ आदि शंकराचार्य चैप्टर से है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शंकर कस्मिन प्रदेश से जन्म लेभे। तो यहाँ पर देखिए शंकर जो है केरल प्रदेश से मालाबार प्रांते जन्म लेभे, ठीक ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे केरल प्रदेश से दिया हुआ है, तो यहाँ पर केरल प्रदेश पर टिक करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गुरु नानक पितु नाम किम। गुरु नानक के पिता का क्या नाम था? तो गुरु नानक के पिता का नाम जो चैप्टर आप लोग अगर पढ़े होंगे तो कालू मेहता उनके पिता का नाम था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वृक्षाः कः सलिलपानम कुर्वन्ति। तो वृक्षाः जो है यहाँ पर पादय पर टिक करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथिव्या कति रत्नानि सन्ति। तो यहाँ पर देखिए सप्त दिया हुआ है, पंच, त्रीणि, चत्वारि, तो आपको त्रीणि करना है, ठीक है। पृथिव्या त्रीणि रत्नानि सन्ति। उसके बाद आगे देखिए, अभिवादनशीलस्य वृद्धोपसीविनः श्लोक की पंक्ति पूर्ण करें, यानी कि यहाँ पर जो खाली स्थान है इसको आपको भरना है। तो यहाँ पर आपको क्या भरना है? नित्यम, ठीक है, नित्यम भरना है, यानी कि ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन सूक्ति पाठ से उद्धृत है। ये कौन से पाठ से उद्धृत है? तो ये कर्मण्येवाधिकारस्ते जो है बहुत ही फेमस है, आपका गीता से लिया हुआ है। तो यहाँ पर गीतामृतम है, तो यहाँ पर आपको गीतामृतम भरना है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, किम नाटकम दृष्ट्वा गांधिनः हृदयम परिवर्तितम। तो यहाँ पर जो है आपको हरिश्चंद्र लगाना है, ठीक है, हरिश्चंद्र नाटकम दृष्ट्वा गांधिनः हृदय परिवर्तनम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नागानंदस्य नाटकस्य रचयिता अस्ति। तो यहाँ पर जो है ना, नागानंदन नाटकस्य रचयिता अस्ति, इसका जो टिक करेंगे आप हर्षवर्धन करेंगे। अगला क्वेश्चन जो है, सन्मित्र लक्षणम इदं प्रवदन्ति संतः कह अकथयत। तो यहाँ पर आफताब आपको लगाना है, ठीक है, आफताब। अगला, इक प्रत्याहार के वर्ण हैं, तो इक प्रत्याहार के वर्ण कौन से हैं? यहाँ पर देखिए ई उल री, ठीक है, ये जो है इक प्रत्याहार के वर्ण हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, त का उच्चारण स्थान है, तो सबके जो है उच्चारण स्थान होते हैं। मैं आप लोगों को अलग से वीडियो बनाऊंगी तो सारा उच्चारण बता दूंगी कि आप लोगों को कौन सा कहाँ से उच्चारण किया जाता है। यानी कि देखिए जैसे क ख ग घ, ये आपका कंठ से किया जाता है, ऐसे ही सारे के हैं। तो यहाँ पर जो है मैं पूरा गंभीरता से नहीं बता सकती हूँ। तो यहाँ पर देखिए त का उच्चारण स्थान जो है दंत है, ठीक है, आप उच्चारण करके देखेंगे तो दांतों पे असर जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, हरिवंदे में संधि है, तो हरिवंदे में अनुस्वार संधि है, ठीक है, हरिवंदे में अनुस्वार संधि है। चौदहवां क्वेश्चन देखिए, नमस्ते का संधि विच्छेद है, तो नमस्ते का संधि विच्छेद है नमः धन ते, ठीक है, नमः धन ते। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्ञा पद किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? तो राज्ञा पद जो है तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप है। उसके बाद सोलहवां क्वेश्चन देखिए, वारी पद का षष्ठी एक वचन का रूप है, तो वारी पद का जो है षष्ठी एक वचन का रूप वारिणी होगा, यहाँ पर वारिणः होगा, ठीक है, वारिणः, ठीक है, ये सही है। नमामि रूप है, तो नमामि रूप का आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नमामि रूप है का सही ऑप्शन क्या होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भवेयुः रूप किस लकार का है? तो भवेयुः रूप जो है विधिलिंग लकार का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रतिदिनम में समास है, प्रतिदिनम में समास है तो अव्ययी समास है, ठीक है, अव्ययी भाव समास है। अगला क्वेश्चन देखिए, बीसवां लास्ट, त्रिभुवन का समास विग्रह है, तो त्रिभुवन का जो है द्विगु समास होता है, लेकिन ये संस्कृत है, तो यहाँ पर देखिए त्रयाणाम भुवनानाम समाहार, ठीक है, तीन भुवनों का समूह यहाँ पर दिया हुआ है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर हमारे 20 क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोग बीसों क्वेश्चन का सही आंसर देखो देते हो, ओ एम आर सीट पर आपको आंसर देना है, ना ही लिखना है ना ही कुछ करना है, सिर्फ इसी तरह से, ठीक है।
चार गोले रहेंगे, नंबर डाला रहेगा, आपको जो सही लगेगा, जो ऑप्शन सही रहेगा उसी में आपको डॉट पेन से डार्क कर देना है, ठीक है। और ओ एम आर सीट मैं भरना बताऊंगी आप लोगों को अच्छी तरीके से। उसके बाद चलिए खंड ब में चलते हैं। यहाँ पर खंड ब देखेंगे, वर्णात्मक प्रश्न उपखंड ख, ठीक है। यहाँ पर अब यहाँ पर देखिए सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। यहाँ पर जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी अनिवार्य हैं। निम्नलिखित गद्यांशों में से गद्यांशों में से किसी एक का गद्यांश हिंदी में अनुवाद कीजिए। किसी एक गद्यांश का हिंदी में अनुवाद करना है, यानी कि आपको हिंदी में इसका अर्थ लिखना है। अब देखिए ये नैतिक मूल्य एक चैप्टर है जो गद्य भारती में उससे लिया गया है, ठीक है, नैतिक मूल्य से। उसके बाद संस्कृत भाषा या गौरवम से ये लिया गया है। तो आपको एक ही करना है, चाहे आप ये करिएगा चाहे ये करिएगा। अगर इसको करेंगे तो इसको नहीं करेंगे, ठीक है, एक ही करना है आपको। चार नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ से अनुवाद लिखने के बाद आपको चार नंबर यहाँ से मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पाठों में से किसी एक पाठ का सारांश हिंदी में लिखिए। तो यहाँ पर आपको सारांश लिखना है, यानी कि जो चैप्टर आपने पढ़ा है उस चैप्टर का पूरा जो है सारांश यानी निचोड़ आपको लिखना है। तो जिसका भी आप अच्छे से पढ़े हुए हैं, अगर समझ पा रहे हैं तो उसका इसमें लिखेंगे। बाकी सारा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है तो लगातार पढ़ाया जा रहा है, तो आप लोग क्लास ले सकते हैं सभी सब्जेक्ट का। तो आपको जो भी, जैसे कवि कुलगुरु कालिदास का लिख दीजिए, ठीक है। तो विश्व कवि रविंद्र का, मदन मोहन मालवीय का नहीं लिखना है, ठीक है, एक ही का करना है, चार नंबर मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित श्लोकों में से किसी एक श्लोक की हिंदी में व्याख्या कीजिए। तो आपको चाहे आप इसका करेंगे चाहे इसका करेंगे, एक ही करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसका करेंगे, गीतामृतम से लिया गया है, तो इसको करेंगे तो इसको नहीं करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित सूक्तियों में से किसी एक सूक्ति की हिंदी में व्याख्या कीजिए। यहाँ पर सूक्ति दिया हुआ है, इसका आपको व्याख्या करना है, यानी कि व्याख्या हेडिंग डालेंगे और व्याख्या करना, इसको आप ऊपर में लिख देंगे, नीचे में व्याख्या हेडिंग डाल के उसका व्याख्या कर देंगे, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक श्लोक का अर्थ संस्कृत में लिखिए। बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है, बस आप लोगों को समझने की जरूरत है। अब समझना कैसे है, रेगुलर क्लास लेके, ठीक है। यहाँ पर देखिए, काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम, ये भी आपका गीतामृतम से है, ठीक है। गीतामृतम यानी चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, गीतामृतम को अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। अगला क्वेश्चन छठा, निम्नलिखित में से किसी एक पात्र का चरित्र चित्रण हिंदी में लिखिए। अब देखिए आपका जो चरित्र चित्रण होता है वो आपका नाटक कौमुदी से दिया जाता है। तो नाटक कौमुदी से यहाँ पर जैसे कई लोग हैं, यहाँ पर देखिए तीन दिया हुआ है, चाहे जीमूत वाहन का चरित्र चित्रण कीजिए, चाहे महात्मा गांधी का कीजिए, चाहे वयम भारतीय पाठ के आधार पर दीपक का चरित्र चित्रण कीजिए, यानी जो नायक रहेगा उसका आपको चरित्र चित्रण करना रहेगा, ठीक है। इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर संस्कृत में लिखिए। यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, उनको आपको देना है आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, उपखंड ख, निम्नलिखित रेखांकित पदों में से किसी एक में निर्देशानुसार विभक्ति का नाम लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको किसी एक का, यहाँ पर तीन दिया हुआ है, लेकिन आपको एक का विभक्ति जो है का नाम लिखना है, कौन सी विभक्ति से है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसी एक पद में प्रत्यय लिखिए। जैसे देखिए यहाँ पर श्रुत्वा का, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ठीक है, ये आपका श्रुत्वा का प्रत्यय है, ठीक है, इसको लिखिएगा। निम्नलिखित में से किसी एक का वाच्य परिवर्तन कीजिए। यहाँ पर तीन दिया हुआ है, लेकिन आपको जैसे सीता का आपको देना है, कर रहे हो तो सीतया पत्राणि लिखते, ठीक है, सीता सीतया पत्राय लिखते, इस तरीके से आपको चेंज करना है, वाच्य परिवर्तन करना है, एक ही का करना है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित वाक्यों में से किन्हीं तीन वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। यहाँ पर देखिए नंबर आपको बहुत भारी भारी मिल रहे हैं, आपको करना क्या है, कुछ नहीं, बस छोटा छोटा लिखना रहेगा। नंबर आपको हाई मिल रहा है, यानी देखिए दो दो नंबर मिलेगा, एक किया आपने दो नंबर, एक किया दो नंबर, एक किया दो नंबर, पूरे छः नंबर यहाँ से मिलेंगे, जितना छोटा छोटा है और आपको करना है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर संस्कृत में आठ वाक्यों में निबंध लिखिए। देखिए यहाँ पर आठ वाक्य में, सिर्फ आठ वाक्य में निबंध भी लिखने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर चाहे आप सदाचार पर, चाहे सत्संगति पर, राष्ट्रीय एकता, पर्यावरण, विद्या, ठीक है, आप किसी एक पर, ठीक है, एक ही पर आपको निबंध लिखना है। उसमें आपको इम्पोर्टेंट जो निबंध जो जो 2024 में निबंध आने वाले हैं वो मैं आपको बता दूंगी, आप लोग उसको तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट वही निबंध आएगा, ठीक है। निम्नलिखित पदों में से किन्हीं दो पदों का संस्कृत वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर देखिए कई दिए हुए हैं, लेकिन आपको किन्हीं दो का, जैसे गणेशाय त्वम, इसका आप संस्कृत वाक्यों में प्रयोग कर दीजिए, ठीक है। सारा चीज़ पढ़ाया जाएगा, बिल्कुल आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, बस आप लोग क्लास लीजिए, वीडियो देखिए और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सारा चीज़ आपको लगातार दिया जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और इस तरह की वीडियो और भी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।